मेरी चानल में आप साथी कस पागत है स्पॉंज केक बनाने के लिए तीन अंडे इंको मीडियम स्पीड पर सिर्फ पांच मिर्ट के लिए पहले बीट कर लेंगे आप हैंड विस्कर का फिर इस्तमाल कर सकते हैं इस कप का आट कर रही हूँ तीन कप पिसेवी चीनी तीन चौथा एक कप तेल एक कप दूद मिक्स कर लेंगे चार टॉबल स्पून कस्टर्ड पाउडर मैं यहाँ पर कस्टर्ड स्पॉंज केक बना रही हूँ मिक्स करेंगे जिस कप से हमने पिसेवी चीनी को ना पाता उसी कप का सेम क्वांटिटी में लएंगे मैदा तीन कप पिसेवी चीनी तो तीन कप मैदा आदर टेबल स्पून बेकिंग पाउडर दो से तीन पिंच नमक इनको चान लेंगे सभी को बहुत अच्री तरह से मिक्स कर लेंगे दो डबल स्पून काजू, दो डबल स्पून किश्मिश और दो डबल स्पून टूटी फूटी जिनको मैंने सिर्फ धो लिये हैं इनमें थोरे साही मैदा आड़ करके मिक्स कर लेंगे और इसे ही साइक में डग देंगे इसे ही केक की तेले में नहीं जाएगी एक तिहाई टबल स्पून जाइफल कद्दूकस की इवी दो टबल स्पून ओरेंज कचलका जिसको मैंने कद्दूकस कर लिये हैं टूटी फ्रूटी को आड़ करेंगे पिक्स कर लेंगे अब इनमें अंडे की मेक्सचर को आड़ करेंगे और इनमें बस बीट कर लेंगे पास से 6 मिनट के लिए हाइट स्पीड पर और इनमें कोई भी लंस ना है उतने तक हमें इने बिट कर लेना है केक टीन को तेल से ब्रॉश करके मैदे से डस्ट कर लिये हैं केक की बाटर को डाल देंगे उपर से थोड़े से ही टूटी फ्रॉटी और काजु के श्मिश टाप करेंगे यहाँ पर कराई मैं नमक और इक स्टैंड टेकर मीडियम फ्लेम पर दस मिनिट के लिए प्री हीट कर लिये है स्टैंड के ऊपर केक टीन को रखतेंगे कवर करके लो टू मेडियम फ्लेम पर पका लेंगे 40-45 मिनिट के लिए 40-45 मिनिट के बाट केक बेक हो चुकी है इसको चेक कर लेंगे यह पूरी साफाई है केक बन चुकी है केक को थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे एक ही तरह से और एक केग भी बन चुकी है, इसको भी ठंडा कर लेंगे, केग की साइट्स को रिलीस करेंगे, और केग को निकाल लेंगे, बहुत एक पिक और इजी कस्टरड केग बन चुकी है, खाने में बहुत ही टेस्टी है, आप इसे बना कर फिज में रख सकते हैं, बच्चों को लुंच बॉक्स में दे सकते हैं, बहुत ही कम चीजों से घर में ही, सिर्फ कराई में, आप केग बना सकते हैं, और यह बिल्कुल मार्केट जैसी बनी है, बिल्कल सॉप्ट और स्पांजी भी, दूसरी केक की साइज को भी रिलीस करेंगे, और उसके बाद केक को निकाल लेंगे, केक को आप आदा से एक घंटा ठंदा करने के बाद परोशे, तो यह खाने में और फिर जादा टेस्टी लगते हैं, नहीं तो बीथा थोड़ा सा कम लगता है, तो घर में जरूर बनाईए और कमेंट करके बताईए कि कैसी बनी है, तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेर कीजिए, मेरी चानल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, और थैंक यू सो मच पर वचिंग इस वीडियो, क्या जरो प्लीज सब्सक्राइब की बनी है,